omshanti. जून मास आते ही हमें मीठी मम्मा की कई बातों की स्मृतियाँ आने लगती है। मम्मा के लिए तो हम ये कहेंगे कि देवता स्वरूप मानव रूप में नजर आती थी। कई लोग पूछते हैं कि कैसे हम विश्वास करें कि मानव श्री लक्ष्मी श्री नारायण समान बन सकते, परंतु मम्मा को देखते ही लगता था कि साक्षात देवी मूर्त है। ऐसे नहीं लगता था कि मम्मा कोई कुमारी है या साधारण है, परंतु यही लगता था कि मम्मा तो एक देवी है, देने वाला देवता। मम्मा ने अपने जीवन में अपने मन और चित्त को इतना भरपूर करके रखा, जो बाबा ने जो खजाना दिया वो उन्होंने अपने पास जमा रखा और वो जमा करने के पश्चात प्यार से हर एक को मम्मा बांटती ही रही। तभी तो सरस्वती माँ का गायन है, परंतु सरस्वती के लिए दिखाती हैं सितार। मम्मा जिस समय बोलती थी, मम्मा का आवाज़ बड़ा शक्तिशाली, ऐसे नहीं कि कोई नरम गरम आवाज़ हो या कोई छोटा आवाज़ हो, मम्मा का तो बुलंद आवाज़, परंतु उस आवाज़ में भी इतनी मिठास, जैसे ही कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बज रहा हो, मम्मा की मीठी मीठी वाणी इसी तरह से ही चलती थी। तो बचपन में जब मैं पहले बारी मम्मा से मिली तो मम्मा का रूप देख करके ही बहुत बहुत मम्मा के साथ दिल का प्यार जुट गया। मैं 8 साल की उम्र की थी उस घड़ी। और फिर मम्मा ने मुझे एक छोटा सा बॉक्स दिया और उस छोटे से बॉक्स में कुछ ड्राई फ्रूट्स थे। तो वो तो ड्राई फ्रूट्स तो जल्दी चले गए, परंतु वो जो बॉक्स था प्लास्टिक का था, उन दिनों में 1957 की बात है, प्लास्टिक एक नया जैसे कि, अ, बहुत ही सुंदर चीज़ मार्केट में आई थी, उससे पहले कोई प्लास्टिक की चीज़ें नहीं मिलती थी। तो मम्मा ने मुझे वो छोटा सा बॉक्स दिया और वो बॉक्स मैंने कितने वर्षों तक संभाल के रखा, 65 तक, 1965। तो तब तक तो मेरे पास वो बॉक्स रखा रहता था। और बचपन की यादें उस समय उसको देख करके आती थी, मम्मा की याद आती थी कि मम्मा कितनी मीठी है, मम्मा कितनी प्यारी है।
फिर जब मैं बीच में 1964 में भारत आई तो उस घड़ी मम्मा बॉम्बे में थी तबीयत के कारण, और वैसे तो उस समय की बात थी जो मैं कोई योग वगैरह बैठ कर के करूँ, मैं मुरली पढ़ूँ, वो तो था ही नहीं, परंतु दिल का प्यार, दिल का संबंध सब दादियों के साथ जो बॉम्बे पूना में होते थे, जिन्हों के साथ मुलाकात होती रही, उन सब के साथ अति प्यार। तो मम्मा के साथ भी प्यार, परंतु साथ ही साथ थोड़ा संकोच हो रहा था कि मैं तो योग में नहीं बैठती हूँ, परंतु माता जी ने टाइम लिया हुआ था तो हम गए, मैं और मेरा छोटा भाई। और मम्मा इतना प्यार से मिली जो कोई ये नहीं सोच सकता था कि मम्मा की तबीयत कोई बिगड़ गई है। मम्मा का चेहरा चंद्रमा के समान, मम्मा का प्यार बेहद का, मम्मा उसी रीति से मिली जैसे कि बिल्कुल मम्मा ठीक हो, तबीयत में कुछ फर्क नहीं था। परंतु ये भी बात है कि मम्मा भी जानती थी कि जितनी सेवा उस तन से करनी थी, मम्मा को हर घड़ी सफल करना था, क्योंकि मम्मा जानती थी कि कुछ समय के बाद मम्मा उड़ के जाएंगी। तो उस समय मम्मा बड़े प्यार से मिली और फिर साथ-साथ मम्मा बहुत मीठी-मीठी बातें भी करती रही। माता जी हमारी मम्मा को कहती, मम्मा आप इन लोगों को बोलो कि योग लगाए, वो आजकल योग नहीं करते हैं। तो मम्मा हम दोनों को देखे और माता जी को देखे, परंतु मम्मा फिर कहे, नहीं आप इन्हों को छोड़ दो, उन्हों को ज़बरदस्ती नहीं कहो, अपने समय पर आप ही वो योग सीखेंगे और योग करने लगेंगे। तो 64 की बात फिर 68 में सिद्ध हुई। तब तक तो उस बीच में मीठी मम्मा तो उड़ के चले गए, परंतु 68 में फिर जब जागृति आई और फिर संकल्प यही आया कि मैं ये बातें स्टडी करूं, तो फिर बहुत जल्दी में फिर समर्पण का भी संकल्प आया, तो वो भी बाबा ने बहुत प्यार से स्वीकार किया। परंतु उस घड़ी मम्मा के भी वो शब्द आते थे याद कि समय आने पर अपने आप ही मन में जागृति होंगी योग लगाने की। तो मैं सोचती हूँ कि जो गॉडेस ऑफ विजडम शब्द आता, मम्मा हर बात बहुत गहराई से सोच सोच करके मम्मा के पास सब प्रकार के उत्तर तैयार रहते थे। तो उन दिनों में योग तो शुरू नहीं हुआ और मम्मा ने फोर्स भी नहीं किया। मम्मा यदि फोर्स करती थी तो भी हमारे मन को पसंद नहीं होता था शायद, परंतु मम्मा का था कि प्यार का नाता बना रहे, जिस प्यार के नाते से फिर और आगे दरवाज़ा खुल सकता। तो रियलिटी ही ऐसी रही। तो आप सोचो मम्मा हर बात के अनुभवी, मम्मा कोई लौकिक हिसाब से माता नहीं थी, परंतु माँ की ममता क्या होती मम्मा जानती थी, और उस अनुसार फिर जिन्हों को जो इशारा देना होता था मम्मा अपने आप ही फिर वो इशारा देती थी। तो मम्मा ने तो अपना कितना ऊंचा भाग्य बनाया, श्री लक्ष्मी मम्मा बन गई, राधे बन गई। तो इस जन्म में मम्मा ने संपूर्ण त्याग किया, जिस कारण से संपूर्ण भाग्य की प्राप्ति हुई। मम्मा न किसी से डरती थी, मम्मा न किसी से संकोच करती थी, मम्मा कभी घबराती नहीं थी। और यही बातें तो मैं जो बता रही हूँ, मम्मा को छोटेपन में ही सब बातें फेस करनी पड़ी, क्योंकि बाबा जानते थे कि ये आत्मा कौन सी आत्मा है जो मेरे सामने बैठी है। और मम्मा को देख करके बाबा फिर कई बातें भविष्य की बताते थे। तो मम्मा की जो ट्रेनिंग हुई डायरेक्टली बाप दादा के द्वारा, जैसे अन्य दादियाँ भी, परंतु उस ट्रेनिंग के हिसाब से थोड़े समय के अंदर जैसे ही कोर्ट केसेस शुरू हुए तो ये कौन है मम्मा? उस समय तो उन लोगों को तो मालूम नहीं था, परंतु मम्मा जिस समय स्टेज पर आती है इतना शक्तिशाली प्रवचन करती है, जज को ही हैरानी होती कि इतनी छोटी सी कुमारी कहाँ से ये सब बातें सीख के आई है और बता रही है। परंतु ड्रामा अनुसार जिन्हों को और आगे का जीवन का कार्य करना है वो कर रहे हैं, बाकी हम सभी यहाँ बैठकर बहुत अच्छा आनंद ले रहे हैं, क्योंकि जितना जितना ये दिव्य स्मृतियाँ इमर्ज रखती हैं उतना ही अभी भी खुशी और भविष्य भी हमारी खुशी का खजाना जमा हो जाता। omshanti.